नमस्कार, मैं Basanti Sahu mom's kitchen में आपका स्वागत करती हूँ।
आज हम सीखेंगे दही और बूंदी का रायता कैसे बनाते हैं। इसके लिए हमने अमूल का 1 केजी दही लिए हैं और इसे बाउल में डाल देते हैं और इसको बाउल में डाल के आधा गिलास पानी, लगभग एक कप पानी डाल देते हैं। इससे दही पतला हो जाता है और मिक्सर से मिक्स करने से दही स्मूथ हो जाता है और इस प्रकार से मिक्स कर लेंगे। और इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला पाउडर, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच शक्कर, सभी को मिक्स कर लेंगे। पिछला वीडियो हमने पुलाव का डाला था। पुलाव के साथ दही का रायता अच्छा लगता है और दही और बूंदी डाल के रायता बनाएंगे तो उसका लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और यहाँ हम दो प्याज को काट लिए थे, इसे डाल देते हैं। और बूंदी लिए हैं 200 ग्राम लगभग बूंदी लिए हैं, आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा बूंदी का रायता बनाने के लिए। और सभी बूंदी को डालकर इसे भी मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें नमक मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और स्वादिष्ट बने। और धनिया ले लेते हैं, धनिया को अब बारीक काट लेंगे और धनिया को भी इसमें डाल देंगे। इस प्रकार से बारीक काट के डालना है हमें धनिया को। और देखते ही देखते बूंदी का रायता तैयार हो गया। आप भी अपने घर में इस प्रकार बनाएं, खाएं। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँ तो सबसे पहले वो आपको मिले। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।